नमस्कार, आप देख रहे हैं RABG Live और मैं हूँ अभिषेक मिश्रा। 2022 में यानी अगले साल उत्तर प्रदेश में विधानसभा के चुनाव होने हैं 403 सीटों पर, और इस विधानसभा चुनाव के लिए हर राजनीतिक दल अपने समीकरणों को साधने में जुटा है, अपने समीकरणों को दुरुस्त करने में जुटा है। सेंधमारी की कोशिशें भी लगातार चल रही है और दूसरे दलों से नेताओं के आने का सिलसिला भी जारी है। तो हर राजनीतिक दल अपना कुनबा चुनाव से पहले मजबूत कर लेना चाहता है। इसी कड़ी में एक बड़ी खबर यह सामने आ रही है कि जेडीयू के एक बड़े नेता के बेटे ने बीजेपी का दामन थाम लिया है। और वो बड़े नेता कौन हैं? वो बड़े नेता सिर्फ बड़े नेता नहीं हैं, उनकी पहचान सिर्फ ये नहीं है कि वो जेडीयू के कद्दावर शख्सियत है, जेडीयू के बड़े नेता हैं। उनकी पहचान यह भी है कि नीतीश कुमार के खासम खास हैं, नीतीश कुमार के करीबी हैं, बहुत भरोसा करते हैं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार उन पर। नाम अगर बता दिया जाए तो आपको यकीन हो जाएगा हम जो कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं। केसी त्यागी। तो केसी त्यागी जेडीयू में कद्दावर शख्सियत हैं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खासम खास हैं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के काफी भरोसेमंद हैं और जेडीयू के राष्ट्रीय प्रधान महासचिव हैं। और उनके बेटे अमरीश त्यागी आज बीजेपी में शामिल हो गए हैं। तो ये बड़ी खबर और दिलचस्प खबर भी इसको कह सकते हैं कि जेडीयू के बड़े नेता के बेटे ने दामन थाम लिया है, अमरीश त्यागी ने दामन थाम थाम लिया है बीजेपी का। मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से जो जानकारी है वो जानकारी ये है कि अमरीश त्यागी गाजियाबाद की मुरादनगर सीट से, विधानसभा सीट से चुनाव लड़ना चाहते हैं, उसकी तैयारियों में वो जुटे हुए हैं और इसीलिए उन्होंने बीजेपी को चुना है, बीजेपी के साथ वो गए हैं। भाजपा ज्वाइनिंग कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी और deputy CM doctor Dinesh Sharma की मौजूदगी में अमरीश त्यागी ने पार्टी की सदस्यता ग्रहण की है। और अमरीश त्यागी, जैसा कि मैंने पहले बताया कि मुरादनगर सीट से चुनाव लड़ना चाहता है, चाहते हैं, और उन्होंने उनसे जब ये पूछा गया, जो खबर है कि आपके पिता जेडीयू के इतने कद्दावर शख्सियत है, इतने बड़े नेता हैं, आप बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं, तो उन्होंने ये कहा कि पार्टी विचार, पार्टी का मतलब ये नहीं होता, लोकतंत्र में ये जरूरी नहीं है कि पिता जिस पिता जिस पार्टी में हो बेटा भी उसी पार्टी में हो, इससे परिवार का कोई लेना देना नहीं है, पारिवारिक मामले अलग होते हैं और राजनीति अलग होती है। तो इस पूरी खबर में इतना ही, इस पूरी बातचीत में, माफ कीजिएगा, इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।